और विधान मंडल के शीत कालीन सत्र के तीसरे दिन आखों में काला पट्टा लगा करके आरजेडी विधायक मुकेश रोसन सदन पहुँच गए आखों में काला पट्टा और हाथों में बैनर लिये कहा कि मैं सुशासन हूँ, मुझे कुछ नहीं दिखता है मैं नितीश कुमार का सुशासन हूँ और यहां बच्चे शराब बेच रहे हैं और उसे च्छा रोजगार नहीं है वाई न्यूज नेशन से खास बाचीत में उन्होंने कहा कि पिछले आठ साल में अब तक 156 लोगों की मौत जेरीली शराब से हुई है और यह गलत है सदन में आज काला पत्ता पहन कर आरजडी विधायक जो है वो पहुंचे हुए है और सुशाशन का दिक्र कर रहे हैं और कहुरें कि हिम अनदे हमें कुछ नहीं दिख रहा है R.J.D. के विधायक है मुकेश रौसन हाथों में वो बैनर लिखा हूँ है लिखा हुआ मैं सुशाशन बाबू हूँ मैं अन्दा हो गया हुँ मुझे नहीं दिख रहा R.J.D. से विधायक हैं और आज सरण के तीशे दिन पहूंचे असया लिख रहे हैं बिहार में भरस्टाचार का बोलवाला है अब सरसाही है लेकिन मुझे कुछ नहीं दिख रहा है मैं सुसासन बाव हूं मैं अंदा हो गया हूं मुझे कुछ नहीं दिख रहा है सवाल है मुकेश जी कल सदन में सरकार ने एक आकड़ा पेश किया था का 2016 से अब तक 156 लोग की शराब बंदी से मौत हुई है एक बात बता ही ना 2016 से 2024 आगया नौ साल में आपको बस 156 लोग का मौत हुआ है 156 लोग तो अभी छपड़ा में ही मड़े है सरकार आकरा चुपा रही है जिस तरीके से आए दिन जन परतिनीदियों का हत्या हुँ रहा है कि सुसासन बाबू का जो है वो सुसासन के नाम पर बस धोंग कर रहे है उनका कोई भी चल नहीं रहा है कुछ भी नहीं चल रहा है बस कुरसी के चकर में ये लोग जो है अपने फायदे के लिए लोगों को जो है वो धकेल रहे है मौत के तरफ आँखों में काला पट्टा लाकर सदन के अंदर भी जाएंगे बिलकुल जाएंगे उतकरिश न्यूज नेशन पटना